नमस्कार, कक्षा दस, गणित। आज का हमारा उप विषय है सांख्यिकी, जिसमें हम वर्गीकृत आंकड़ों के माध्य के बारे में सीखेंगे। तो आइए शुरू करते हैं। बच्चों, इससे पहले हमने पिछली कक्षाओं में माध्य के बारे में पढ़ा है कि दिए हुए सभी प्रेक्षणों के मानों के योग को प्रेक्षणों की कुल संख्या से भाग करके माध्य प्राप्त किया जाता है। जैसे हमारे पास कुछ संख्याएँ हैं, दो, पाँच, छह, आठ, पाँच, तीन, चार और सात। इनका माध्य निकालने का सूत्र है सभी प्रेक्षणों का योग उसे भाग किया जाएगा प्रेक्षणों की कुल संख्या से। तो देखिए, माध्य बराबर दो प्लस पांच प्लस छह प्लस आठ प्लस पांच प्लस तीन प्लस चार प्लस सात और इन्हें भाग किया जाएगा कुल संख्या से, और ये कुल प्रेक्षण कितने हैं? आठ। तो इनका योग आ गया चालीस और चालीस को आठ से भाग करने पर हमें प्राप्त होगा पांच। तो दिए गए आंकड़ों का माध्य है पांच। इसी प्रकार से यदि हमें प्रेक्षण x1, x2, x3, x4 इसी प्रकार से xn तक दिए गए हो और इनकी बारंबारताएं क्रमशः f1, f2, f3, f4 इसी प्रकार से fn तक हो तो इनका माध्य होगा x1 f1 plus x2 f2 plus x3 f3 इसी प्रकार से बढ़ते हुए xn fn और इसे भाग किया जाएगा f1 plus f2 plus f3 so on to fn तक। इसे ही हम लिखते हैं माध्य बराबर समेशन fi xi भाग समेशन fi। आज हम सीखेंगे वर्गीकृत आंकड़ों का माध्य यानी मीन ऑफ ग्रुप्ड डाटा। आइए शुरू करते हैं। प्रश्नावली 14.1, इसका पहला प्रश्न है, विद्यार्थियों के एक समूह द्वारा अपने पर्यावरण संचेतना अभियान के अंतर्गत एक सर्वेक्षण किया गया जिसमें उन्होंने एक मोहल्ले के 20 घरों में लगे हुए पौधों से संबंधित निम्नलिखित आंकड़ों को एकत्रित किया। प्रति घर माध्य पौधों की संख्या ज्ञात कीजिए। तो बच्चों देखिए, इसमें हमें पौधों की संख्या दी गई है और साथ ही साथ ही कितने घरों में उतने पौधे लगे हैं वो भी बताया गया है। जैसे जीरो से दो पौधे कितने घरों में हैं? केवल एक घर में। दो से चार तक पौधे कितने घरों में हैं? दो घरों में। चार से छह तक पौधे कितने घरों में हैं? एक घर में। इसी प्रकार से। तो आइए हम इन आंकड़ों का माध्य निकालने का प्रयास करते हैं। देखिए, हमारे पास है पौधों की संख्या और आगे है घरों की संख्या। ये जो घरों की संख्या हमें दी गई है, इसे ही हम कहते हैं बारंबारता, यानी कितने पौधे कितने घरों में लगे हैं। इसे हम लिखते हैं एफ आई. ये पहला जो, पहली जो संख्या है वन, ये है एफ वन, दूसरी संख्या टू, ये है एफ टू, इस प्रकार से। सबसे पहले अब हम निकालेंगे बच्चों वर्ग चिन्ह। वर्ग चिन्ह निकालने के लिए जैसे सबसे पहले हमारे पास वर्ग अंतराल है शून्य से दो, तो आइए इसका वर्ग चिन्ह निकालना सीखते हैं। इस अंतराल का वर्ग चिन्ह निकालने के लिए ऊपरी सीमा और निचली सीमा का औसत निकाला जाएगा, यानी ऊपरी सीमा प्लस निचली सीमा भाग दो। तो निचली सीमा है शून्य प्लस ऊपरी सीमा है दो भाग दो, ये आ गया दो बटा दो और दो को दो से भाग करने पर हमें प्राप्त होगा एक। इसका अर्थ क्या है कि इस अंतराल का वर्ग चिन्ह आया है एक। इसी प्रकार से दो से चार वर्ग अंतराल, इसका यदि आप देखेंगे तो दो प्लस चार होगा छह और छह को दो से भाग करने पर प्राप्त होगा तीन, और तीन जो है ये दो से चार वर्ग, वर्ग अंतराल के बिल्कुल मध्य में आता है। तो दो से चार वर्ग अंतराल का वर्ग चिन्ह होगा तीन। इसी प्रकार से चार से छह वर्ग अंतराल का वर्ग चिन्ह कितना होगा? पांच। छह से आठ वर्ग अंतराल का चिन्ह कितना होगा? वर्ग चिन्ह कितना होगा? सात। आठ से दस वर्ग अंतराल का वर्ग चिन्ह कितना होगा? नौ। इसी प्रकार से दस से बारह का वर्ग चिन्ह कितना होगा? ग्यारह। और बारह से चौदह का वर्ग चिन्ह होगा तेरह।
तो ये तो थे वर्ग चिन्ह। अब हमें निकालना है एफ आई गुना एक्स आई। तो इसके लिए हम एफ आई और एक्स आई इन्हें आपस में करेंगे गुना, यानी एफ वन को एक्स वन से, एफ टू को एक्स टू से, एफ थ्री को एक्स थ्री से और इसी प्रकार से। तो आइए शुरू करते हैं। एफ वन गुना एक्स वन यानी कि एक गुना एक हमें प्राप्त होगा एक। एफ टू गुना एक्स टू दो गुना तीन बराबर छह। एफ थ्री गुना एक्स थ्री एक गुना पांच और हमें प्राप्त होगा पांच। इसी प्रकार से पांच को सात से गुना करने पर हमें प्राप्त होगा पैंतीस। छह से नौ को गुना करने पर हमें प्राप्त होगा चौवन। दो को ग्यारह से गुना करने पर हमें प्राप्त होगा बाईस और तीन को तेरह से गुना करने पर हमें प्राप्त होगा उनतालीस। तो बच्चों, अब हम निकालेंगे घरों की कुल संख्या यानी कि समेशन एफ आई। तो हम इन सभी संख्याओं को जोड़ देंगे और इन सभी संख्याओं को जोड़ने से हमें प्राप्त होगा बीस। इसी प्रकार से अब हम निकालेंगे summation F I F I X I और उसके लिए हमें इन सभी संख्याओं को जोड़ना होगा। और बच्चों, जब आप इन्हें अपनी नोटबुक में प्लस करेंगे तो आपके पास इनका जो टोटल है, इनका जो योग है, वो आएगा एक सौ बासठ। आइए अब हम निकालते हैं माध्य। माध्य का सूत्र हमने पहले पढ़ा था, summation F I X I भाग समेशन एफ आई। तो summation F I X I है एक सौ बासठ और समेशन एफ आई है बीस। तो बच्चों, एक सौ बासठ को बीस से भाग करने पर हमें प्राप्त होगा आठ दशमलव एक, आठ पॉइंट एक। इसका अर्थ क्या है कि इस आंकड़ों, इस दिए गए आंकड़े का जो माध्य आया है वह आया है आठ पॉइंट एक। तो माध्य है आठ पॉइंट एक, यानी कि प्रति घर माध्य पौधों की संख्या है आठ पॉइंट एक। तो बच्चों, इस प्रकार से हमने वर्गीकृत आंकड़ों का माध्य निकालना सीखा है। धन्यवाद।